आज की इस वीडियो लेक्चर में आप सभी का स्वागत हैं यहां इन लेक्चर की थू हम सीनेनिम कम्प्लेट कर रहे हैं तो 2.40 तक हमने कम्प्लेट कर लिये थे आज 2.41 से स्टार्ट करेंगे और इससे पहले के जो वीडियोस हैं वो आप जाके यहां चैनल पे देख सकते हैं तो 5-5 मिनट के वो वीडियोस हैं काफे जल्दी जो सिनेनिम हैं वो रिवाइज हो जाएगे इनको बार बार देखना बहुत जरूरी है तो अब जादा टाइम ना वेस्ट करते हुए हम स्टार्ट करेंगे 241 पे दिया है ओस्ट्रसाइज ओस्ट्रसाइज का मतलब होता है बहिश्कृत कर देना इसको बेनिश भी लिख सकते हैं तो बेनिश जो है वो इसका यहां पे सिनेनिम है इसके बाद नेक्स्ट है अपेल्ड अपेल्ड होता है स्टम्बित रह जाना आश्य चकित रह जाना तो इसको हम करेंगे शोक्त से रिपर्जेंट इसका सिनेनम है शोक्ति आगे है इमबे सिलिटी इसका अर्थ होगा मुर्खता तो स्टूपीडिटी हो जाएगा स्टूपीडिटी नेक्स्ट भी यही लिखा है अगले पे चलते हैं नेक्स्ट है कोल्यूजन कोल्यूजन का मिनिंग होता है मिली भगत तो इसको लिखते हैं सीक्रेट एग्रिमेंट जिसको सार्थाट बोलते हैं वो इसका मिनिंग है नेक्स्ट है है ऐसिटेंट हैजिटेंट का मतलब होता है अनडिसाइड़ तो यह जो सिनेनिम है एग्जाम के लिहाद से काफू इंपोर्टेंट है आगे है डिसेप्टिव का होता है मिसलीडिंग misleading इसका synonym हो जाएगा आगे है pulpable का हो जाएगा obvious next है let back easy going easy going यह starting में tough लगते लेकिन धीरे धीरे practice से यह फिर काफी easy हो जाते है next है son tearing इसका जो meaning है वो होगा brisk walking यानि जल्दी जल्दी टहलना जो होता है उसको बोलते है brisk walking next है pompous pompous होता है bhavya adam bariukth जिसको grand use भी बोलते है तो इसका synonym है वो हम यहाँ पे लिख रहे हैं अगला है seize तो siege का यहाँ पे हो जाएगा stop siege कर देना यह सब सुना होगा daily life में इसके बाद है pious pious होता है religious religious next है abandon abandon का होता है यहाँ पे force एक अगला है intimidate intimidate होता है भाय मुक्त भाय यूक्त sorry तो इसका हो जाएगा frightened इसके बाद है regard regard का हो जाएगा respect इसके बाद है swap swap का हो जाएगा exchange इसका हो जाएगा exchange and prudent prudent का हो जाएगा wise यानि बुद्धिमान and genius का हो जाएगा and intellect बुद्धिमान व्यक्ति culmination का हो जाएगा climax climax तो इस तरीके से हमने बहुत ही कम टाइम में यहाँ पे 20 सिनिनम है वो देख लिए है अब काफी कम बचे हैं शायद एक वीडियो में complete हो जाएगे हो उसके बाद हम next इस topic स्टार्ट करेंगे so I hope आप को यह समझ आ रहा होगा आप comment section में बता सकते हैं so keep watching and keep sharing thank you so much have a nice day